तो हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल EnD GURU में, जहां पर मैं Class 10 की Maths से रिलेटेड क्वेश्चन लाता रहता हूं और कुछ मैट्रिक भी। तो दोस्तों आज मैंने Class 10 की Maths से Chapter-2 से Exercise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 2 लिया है। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2 क्या कह रहा है। Find a quadratic polynomial each with the given numbers as a sum of zeros and product of zeros respectively. तो दोस्तों हमें सिंपली क्वेश्चन बोल के आ रहा है कि हमें क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फाइंड करना है जिसके sum of zeros and product of zeros नीचे गिवन है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन करने का एक सिंपल सा मेथड है जिसमें आपको फॉर्मूला याद रखना है। वो फॉर्मूला है P of x equal to k bracket x square minus alpha plus beta into x plus में alpha into beta bracket close. तो दोस्तों यहाँ पे जो अल्फा प्लस बीटा है ये हमारा सम ऑफ जीरोज है, और जो यहाँ पे अल्फा इंटू बीटा है ये हमारा प्रोडक्ट ऑफ जीरोज है, और जो यहाँ पे के आई कांस्टेंट है, मतलब के की वैल्यू यहाँ पे कुछ भी हो सकती है सिवाय जीरो के। तो चलिए अपना पहला पार्ट देख लेते हैं। हमारे पास फर्स्ट पार्ट गिवन है one upon four comma minus one. तो दोस्तों जो यहाँ पे पहला वाला नंबर है जैसे वन अपॉन फोर ये हमारा हो जाएगा सम ऑफ जीरोज, और जो बाद वाला नंबर है जैसे यहाँ पे माइनस वन ये हो जाएगा हमारा प्रोडक्ट ऑफ जीरोज। तो चलिए इसको फॉर्मूले में पुट करते हैं और आंसर निकालते हैं। P of x equal to k x square minus alpha plus beta क्या दे रखा है one upon four, one upon four into x plus में alpha into beta, alpha into beta क्या है माइनस वन, माइनस वन। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो मेरा वन अपॉन फोर है ये फ्रैक्शन में है, मतलब मुझे इसको सिंपल फॉर्म में लाना पड़ेगा। तो मेरे को सिंपल फॉर्म में लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस पूरी पॉलिनोमियल को मेरे को 4 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे नीचे 4 है इसलिए मैं पूरी पॉलिनोमियल को 4 से मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो मैं इसका मेरा सिंपली आंसर क्या आएगा, तो मैं के की जगह क्या रख दूंगा 4। ठीक है दोस्तों, four x square minus one upon four x plus minus minus का 1। ठीक है, अब मुझको यहाँ पे लिखना पड़ेगा here k equal to 4। ठीक है दोस्तों, उसको मल्टीप्लाई करो, four x square plus minus minus four upon में फोर कितना होता है वन, तो one x plus minus minus का फोर। तो दोस्तों यही आपकी रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल है, four x square, four x square minus one x minus four. तो चलिए अपना सेकंड पार्ट देख लेते हैं। तुम्हारे पास सेकंड पार्ट गिवन है root two one upon three. तो इसमें भी वही फॉर्मूला लगेगा, P of x equal to k x square minus sum of zeros क्या मतलब अल्फा प्लस बीटा हमारे पास क्या गिवन है root two, root two x plus में प्रोडक्ट ऑफ जीरोस मतलब अल्फा इंटू बीटा क्या हमारे पास गिवन है one upon three, one upon three bracket close. तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो मेरा वन अपॉन थ्री है फ्रैक्शन में, मतलब इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो सिंपल फॉर्म में लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सिंपली इस पूरी पॉलिनोमियल को 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि जो मेरा फ्रैक्शन में नीचे जो डिनोमिनेटर में यहाँ पे 3 है, इसलिए मेरे को पूरी पॉलिनोमियल को 3 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं इसको 3 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा आंसर क्या आएगा, three x square minus root two x plus one upon three. और मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा here k equal to three. ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, three x square plus minus minus three under root two x plus three upon में थ्री कितना होता है वन। तो दोस्तों यही आपकी रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल है, three x square minus three root two x plus one. तो चलिए दोस्तों अपना थर्ड पार्ट देख लेते हैं। थर्ड पार्ट, तो दोस्तों हमारे पास थर्ड पार्ट गिवन है जीरो कॉमा रूट फाइव। तो हमारा पी ऑफ एक्स क्या होता है, P of x equal to k bracket में एक्स स्क्वायर माइनस में अल्फा प्लस बीटा क्या होता है जीरो जीरो और प्लस में अल्फा इंटू बीटा क्या होता है जीरो रूट फाइव, तो रूट फाइव। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एक्स, अब इसको सॉल्व करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मेरा फ्रैक्शन में कोई भी नहीं है, तो मैं सिंपली के की वैल्यू क्या रखूँगा वन, तो one x square minus zero minus zero x मतलब जीरो प्लस में रूट फाइव, और दोस्तों जीरो कोई साइन नहीं होता इसलिए हम यहाँ पे प्लस लगा लेंगे और लिखेंगे here k equal to one. तो दोस्तों आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि हम के की वैल्यू क्या ले रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करो, वन को एक्स से square x square plus zero लिखो या ना लिखो, मतलब प्लस का रूट फाइव आ जाएगा, क्योंकि वन को रूट फाइव से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका क्या आंसर आएगा रूट फाइव, तो रूट फाइव। तो दोस्तों यही आपकी सिंपली रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल आ गई x square plus root five. चलिए अपना फोर्थ पार्ट देख लेते हैं। फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट हमारे पास गिवन है वन कॉमा वन, तो P of x equal to k, P of x equal to k bracket में एक्स स्क्वायर माइनस में अल्फा प्लस बीटा क्या है वन, वन एक्स प्लस में अल्फा इंटू बीटा क्या है वन, वन ब्रैकेट क्लोज। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे भी हमारा फ्रैक्शन में कोई नंबर नहीं है तो हम सिंपली के की वैल्यू क्या रखेंगे वन, तो आ जाए आंसर आ जाएगा x square minus x plus में one here k equal to one. इसको सॉल्व करो, वन को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आंसर आएगा x square plus minus minus का x plus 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 one. ठीक है दोस्तों, तो आपका यही रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल आ गई x square minus x plus one. चलिए अपना फिफ्थ पार्ट देख लेते हैं। फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट हमारे पास गिवन है minus one upon four comma one upon four. यहाँ पे P of x equal to k x square minus, यहाँ पे फॉर्मूले, यहाँ पे हमें गिवन भी माइनस है तो माइनस माइनस कितना हो जाएगा प्लस, तो हम लिखेंगे वहाँ पे वन अपॉन फोर एक्स और यहाँ पे लिखेंगे प्लस का वन अपॉन फोर। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम अब देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हमारा उस फ्रैक्शन में दो नंबर है, यहाँ पे वन अपॉन फोर है, यहाँ पे वन अपॉन फोर है, मतलब हमारा डिनोमिनेटर में फोर है। तो सिंपली इस पॉलिनोमियल को सिंपल फॉर्म में लाने के लिए मैं क्या करूँगा, इस पूरी पॉलिनोमियल को फोर से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो मतलब मेरी के की वैल्यू क्या हो जाएगी four, equal to four x square plus one upon four x plus one upon four. Here के इक्वल टू फोर। ठीक है दोस्तों, इसको सॉल्व करते हैं। Four x square plus plus four upon four कितना होता है वन, तो वन एक्स प्लस में फोर अपन फोर कितना होता है वन, तो वन। तो दोस्तों यही आपकी रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल निकल गई, four x square plus one x plus one. ठीक है दोस्तों, चलिए अपना लास्ट पार्ट देख लेते हैं, सिक्स पार्ट। सिक्स पार्ट तो दोस्तों हमारे पास सिक्स पार्ट गिवन है फोर कॉमा वन। तो P of P of x क्या होता है, equal to k bracket x square minus में alpha plus beta four x plus में alpha into beta one bracket close. तो यहाँ पे भी आपको देख पा रहे हैं कि फ्रैक्शन में हमारे पास कोई नंबर नहीं है, तो हम क्या करेंगे सिंपली के यहाँ पे क्या रख देंगे वन रख देंगे, one x square minus four x plus one, here here k equal to one. तो आगे इसको सॉल्व करते हैं, x square plus minus minus का four x plus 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 one. तो दोस्तों यही आपकी रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल आ गई, x square minus four x plus one. तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आपको Exercise 2.2 के क्वेश्चन नंबर टू के टोटल सिक्स पार्ट करा दिए हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर देना। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो को रिगार्डिंग तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं उसको अगली वीडियो में पक्का सॉल्व करूंगा। तो चलिए दोस्तों, बाय बाय।